साल था 2021 एक बड़ा कार्गो सीप MB Express जो इंडिया के हाजीरा पोर्ट से सिंगापु जाने के लिए रवाना होती है इस जहाज में करीब 325 टन कुरूड ओयल और 1400 से भी जादा कंटिनर्स को लोड किया गया है जिसमें काफी मात्रा में गूर्ट्स और इसोसेज मौजूद हैं वेल यह जहाज जब हाज्या पोर्ट से रवाना होती है तब इस जहाज में ना ही कोई टेक्निकल प्राबलम होती है साथ ही मौसम बिल्कुल साफ होता है इवेंचुली यह जहाज बड़े अराम से अपने सफर की और बाढ़ता जा रहा था लेकिन अनफार्चनेटली यह जहाज जब कोलामबो पोर्ट से केवल 17 किलोमीटर के दूरी पर था तब अचानक से सीप में एक धमाका होता है जिसके कुछ ही समय में पूरे सीप में आग लग जाती है और जहाज धीरे धीरे पानी में डूब जाता है लेकिन यह धमाका बेसिकली जहाज में रखे हुए केमिकल के रियक्शन से होता है अबर इस इंसिडेंट की वज़ो से गॉर्मेंट को कई मिलियन सॉब डॉलर का नुकसान होता है विल आपको बता दे कि ऐसा नहीं था कि अब पहली बार हुआ था बलकि ऐसे इंसिडेंट काफी बार हो चुके हैं इवेन आज के समय में समुद में होने वाले कई हाथ से में इस्टी मीडिया में कभी रिपोर्ट भी नहीं किये जाते इसके लावाँ इसमें सबसे इंट्रेस्टिंग की बात तो ये है कि एक रिपोर्ट के मुताविक और एवरेज हर हपते दो बड़े जाज इसी तरह से डूब जाते हैं और जब भी ऐसे शीप से डूबते या जलते हैं तो सामने आती है लाइप रेस्पेक्ट और इर्वायर्मेंटल क्राइसिस का एक लीस्ट और यह लीस्ट लगतार बढ़ते जा रही है लेकिन सोचने वाली बात तो यह है कि अगर इतने एक्सिडेंट हो रहे हैं तो आखिर गॉवर्मेंट को सीपिंग इंड़स्टी में क्या मेजर चेंज़स करने चाहिए कि जो एक्सिडेंट हो रहे हैं उनके प्रबबिल्टी काफी हद तक कम हो जाए जिससे सीपिंग इंड़स्टी को काफी बूश्ट मिल पाए वेल दोस्तो आए इस वीडियो में समझते हैं सीपिंग इंड़स्टी के साइज और उससे होने वाले इंपॉर्टेंस के साथ-साथ उससे होने वाले डिजास्टर्स को भी दोस्तो ट्रांस्पोटेशन यह एक ऐसा इंडरस्ट्री है जो पूरे देश की अर्थ वियस्ता को बैलेंस करने में काफी हल्प करती है इवेंचुली अगर ट्रांस्पोटेशन को एक लाइन में बताया जाए तो यह बेसिकली एक ऐसा सिस्टम है जो पूरे देश की गुलोवर मार्केट को करनेट करने का काम करती है और साध ऐसा सिस्टम नहीं होता तो आज के समय में जितने भी कंट्री हैं उनके पस केवल लिम जो अपने एकनोमिक ग्रोथ का 50 से 70 परसेंट अपने ओल रिजर्फ्स को बेज कर करते हैं जिससे उनका तो फैदा होता ही है साथ ही में जिस कंट्री के पास तेल की काफी कमी होती है उसकी भी नीड पूरा हो जाती है वेल अब आपको पता चली गया होगा कि आखिर क्यों यह काफुर्टेशन इपोर्टेंट है हमारे लिए नॉआ जब बात करते हैं कि अगर पूरे दुनियां ट्रांस्पोर्टेशन हो रही है तो आकर किस बेशिस पे तो इवंचली आज के समय में ट्रांसपोर्टेशन तो फचल चाहां जो दोरा किकल पॉर्ट बड़े कार्गो सिप्स आज के समय में हजारों कंटेनर्स को एक साथ इजली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं जिससे फ्यूल की बचत तो होती ही है साथ में टाइम भी काफी बसता है अवर इन सब के अलावा सबसे बड़ी बात तो यह है कि ट्रैफिक का भी कोई इसू नहीं होता है क्योंकि जो कंटेनर्स हैं उनकी on average size 20 मीटर लेंथ में 8 फीट चौड़े और साथ ही 8 फीट उचे हैं तो अब आप इमेजिन करके देखो कि हजारों की संख्या में कंटेनर अगर रोट के थूट ट्रांसपोर्ट किये जाते तो हर एक कंटेनर को रखने के लिए कम से कम ए रश्टी की वजह से ही आज के समय में गैस, तेल, खाने पीने की समान, मेडिकल एक्क्यूपमेंट, छोटी बड़ी मसीने और केमिकल्स हमारे तक पहुंसते हैं इवेन ज्यादा तर कंट्री गैस और तेल की सप्लाई के लिए सीपिंग टैंकरों पर डिपेंडेंट हैं और ओसीन में ऑपरेट किये जाते हैं, नाव बीते हुए 15 सालों में समुझ में होने वाले ट्रांसपोर्ट काफी तेजी से ग्रोथ हुए हैं क्योंकि जहाजों के कारब काफी बड़े हो चुके हैं जिनकी लंबाई करीब 400 मीटर हो चुकी है, इवेन 2002 तक दुनिया का सबसे ब पड़े हुए उस तेजी से उनके सिस्टम और फेसल्टी को कभी भी अपडेट नहीं किया गया, क्योंकि कुछ कमपनियां कम इन्वेस्टमेंट में ज्यादा प्रोफिट पाने के लिए जहाजों को तो बड़ा बनाने लगी, लेकिन उसमें सेटी फ्यूचर्स को कभी भी इनक्रीज या अपडेट नहीं किया, जबकि इन जहाजों पर ऐसे पोड़क्ट को भी ट्रांसपोर्ट किया आता है, जो एक दूसरे से रियक्ट कर सकते हैं, या फिर उसमें एक बार आग लग गी, तो उसे बुझाने के लिए पानी नहीं, बलकि उसे किसी और तरीकों से बुझाया जाता है, क्योंकि कुछ पोड़क्ट तो ऐसे होते हैं, जिने पानी से बुझाया जा सकता है, लेकिन हाइटो रियक्टिव पोड़क्ट ये एक ऐसे पोड़क्ट होते हैं, जिनमें अगर आग लग जती है, अब जब आप इसमें पानी को डालते हैं, तो यहाँ और तेजी से जलने लगता है आप example के लिए sodium metal को देख सकते हो जिसे पाने में डालते ही जलने लगता है या बलास्ट हो जाता है नाओ oil shipping tanker ये तो आज के समय में जहाजों से भी बड़े हो चुके हैं क्योंकि 1878 में kerosene oil को transport करने के लिए पहला सफल oil tanker बनाया गया था जो केवल 56 मीटर लेंथ में और 9 मीटर चौड़ा था लेकिन आज के ultra large crude carrier तो करीब 415 मीटर लेंथ में और 68 मीटर चौड़े हो चुके हैं यानि आप सोच सकते हो कि पहले के oil tanker से कई गुना बड़े और loading capacity भी काफी जादा हो चुका है लेकिन दोस्तो इस बड़े साइज का मतलब बड़ा नुकसान भी होगा क्योंकि export के मुताविक 210-218 के बीच oil tankerों के 10 हास्तों में ही समूद में 91% तेल रिस चुका है जिसमें से आदे मामले तो खूले समूद में जहाजों के टकराने से हुआ है एवेन आपको बता दे की एक लीटर तेल करीब 2 लाक लीटर पानी को दूसित कर देता है अबर जो तेल की परत होती है वह काफी समय तक पानी को ढख देता है जिससे समूद में रहने वाले जीओं के पास सन की लाइट नहीं पहुंच पाती है जिसकी वज़ास से अनगीनत मचलियां और अन्य जानवर मर जाते हैं इवेन हाथ से होने पर जहाज में जो केमिकल्स रखे होते हैं वो इन्वार्मेंट को काफी मातरम नुक्सान पहुंचाते हैं जैसे कि सेप्टेंबर 2019 में ब्राजिल के बाईया में एक ओयल टेंकर डूब गया था जिससे काफी मातरम नुक्सान हुआ था क्योंकि इस ओयल टेंकर से तना तेल लिख हुआ था कि कई दिनों तक समुधत रटकाला पड़ गया था इसके लावा सेप्टेंबर 2020 में जैपान के पास एक बड़ा जहाज डूब गया जिसमें करीब 6000 गायों को ले जाया जा रहा था आप सोच सकते हो यह कितने बड़े हाथसे हैं इवेन 25 माई 2021 को सिलंका के कोश्ट के पास एक कारगो सिप में आग लग गई जिसमें अमोनियम नाइटरेट, प्लास्टीक और बेकिंग सोडा समेत कई और केमिकल्स लदे हुए थे इवेन इस हाथसे में कई जीव मारे गए और वह जगहां कई दिनों तक पल्यूटेड रहा इन सब के अलावा हाली में हुए 2020 तक करीब 892 सिप्स पानी में डूब चुके हैं जिन में करीब 377 कारगो सिप्स थे 72 पैसेंजर सिप्स, 64 बल्क कैरियर 142 ओयल टेंकर, एवेन कुछ और सिप्स मौजूद थे इसके लावा यूगन के एकरफ रिपोर्ट के मुताबिक हमारे ओसियन में करीब 30 लाग से भी जादा जहाजों का मलवा ऐसे ही बिखरा पड़ा है एक्सपोर्ट का कहना है कि जब कोविड लगडाउन हुआ था तब 2020 से 2022 में हाथ से काफी कम हुए थे लेकिन एक बार फिर बढ़ते हुए मामले रिपोर्ट होने लगे हैं इवेन आयचा मार्किट के एक रिपोर्ट के मुताबिक जितने भी ओसियन में चलने वाले तमाम तरह के जहाज हैं उसमें कई देशों के करीब 20 लाग से भी जादा लोग काम करते हैं जिनमें से केवल 25 से 29 के बीच में करीब 527 लोग मारे जा चुके हैं और करीब 509 लोग लापता हो चुके हैं लेकिन बीते हुए 50 सालों में क्रू मेंबर्स की सुरच्छा और उनके ट्रेनिंग के साथ-साथ बोट फैसिलीटी में कई समझाते किये गए लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ इवेन बीजी पोल का कहना है कि सीपिंग इंडस्टी में बीना किसी बड़े चेंजेस के ये हलात नहीं सुधरेंगे क्योंकि खराब मौसम, दुसवार हलात में काम करते हुए क्रू मेंबर्स और जलते डूपते हुए जहाज लेकिन सायद इनी प्राब्लम्स को पार करते हुए बहुत सारे समान हम लोगों तक पहुंचाए जाते हैं तो सबसे परे थाइंक्यू सीपिंग इंडस्टी को ना दोस्तो ये थी सीपिंग इंडस्टी बट आपको सीपिंग इंडस्टी कैसा लगा और क्या सच में इसमें कोई चेंजिस करने चाहिए या नहीं कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर बताईएगा